दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jays the news. Maharashtra में पिछले कुछ टाइम से लगातार राष्ट्रपति शासन लागू करने की जो बात चल रही है उसको लेकर अब जो है एनसीपी सुप्रीमो sharad pawar की तरफ से एक बड़ी अपडेट दी गई है। साथ में ही आपको बता दूं कि sharad pawar ने आज जो है एक इंटरव्यू देते हुए जो पिछले काफ़ी टाइम से लगातार Maharashtra में लाउड स्पीकर को लेकर बवाल मचा है उस पर भी टिप्पणी की है। आपको बता दूं कि जैसा कि अभी अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि एनसीपी सुप्रीमो sharad pawar ने बीजेपी नेताओं के उस बयान का जिक्र किया है जिसमें राष्ट्रपति शासन लगाए जाने की बात कही जा रही है। पवार ने कहा कि राष्ट्रपति शासन लगाने की धमकी हमेशा से दी जाती है, लेकिन इसका कोई नतीजा नहीं निकलता। अगर आगे चुनाव वाले हालात बनते हैं तो हाल ही में हुए कोल्हापुर उपचुनाव जैसे नतीजे देखने को मिलेंगे। आपको बता दूं कि कोल्हापुर में अभी कुछ दिनों पहले जो उपचुनाव हुआ था उसमें बीजेपी को ज़्यादा अच्छी सफलता नहीं मिल पाई थी। वहां पर एनसीपी, शिवसेना और कांग्रेस ने मिलकर बड़ी जीत हासिल की थी। साथ में ही sharad pawar ने आगे कहा कि पवा-, पावर आती है और जाती है, इसमें किसी तरह से बेचैन होने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग बेचैन हो रहे हैं, मैं उन्हें गलत नहीं कह रहा हूं, क्योंकि पिछले विधानसभा चुनाव के दौरान दावा किया गया था कि हम दोबारा सत्ता में आ रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाया, इसलिए अब ये लोग पूरी तरह से बेचैन हैं। इन्होंने बीजेपी के ऊपर निशाना साधा है। साथ में इनके द्वारा बोला, आपको बता दूं कि पहले इस बात को लेकर पहले केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के द्वारा बोला गया था कि जल्द ही Maharashtra में राष्ट्रपति शासन लागू होने वाला है। उसी बात का रिप्लाई देते हुए यहां पर स-, एनसीपी सुप्रीमो sharad pawar ने बीजेपी और नारायण राणे के ऊपर निशाना साधा है कि वो लोग जो भी बोल रहे हैं कि Maharashtra में राष्ट्रपति शासन लागू होने वाला है, ऐसा कुछ भी पॉसिबल नहीं है। ये जानबूझ के धर्म के आधार पर सबको भड़का रहे हैं, लेकिन इसका कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। साथ में आपको बता दूं कि दिलीप वालसे पाटिल ने भी इस पर कुछ दिनों पहले स्टेटमेंट दिया था, जहां पर उनके द्वारा बोला गया था कि बीजेपी जानबूझकर इस तरह से राज्य को बदनाम करने की कोशिश कर रही है और राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने का एक बहुत ही बड़ा षड्यंत्र रच रही है। बाय the way, आपका क्या ओपिनियन है sharad pawar के द्वारा दिए गए स्टेटमेंट पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।